हेलो जी, कैसे हैं? क्या हाल चाल है आपके? अच्छा अच्छा, आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं home remedy for glowing skin. अच्छा, Glowing Skin की जब बात आती है, आपने किन चीज़ों का ध्यान रखना है? पानी ज़्यादा पीना है, खाना हेल्दी खाना है, हरी सब्जियां अपने खाने में ऐड करनी है, समय से सोना और समय पे उठना। समय पे सोने का मतलब यह है कि मैक्सिमम 10 बजे तक आप सो जाने चाहिए और सुबह 6 बजे आप उठने चाहिए। 7 घंटे की नींद सफिशिएंट होती है। अगर आप लेट आ रहे हैं ऑफिस वगैरह से, आजकल तो खैर ऐसा है ही नहीं कोई सीन, या काम लेट तक कर रहे हैं और सुबह लेट तक सोएंगे, तो अगर आपको ऐसा लगता है कि आपकी नींद की भरपाई हो जाती है तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। कौन है? तो चलो फिर आज मैं आपको बताऊंगी एक सिंपल सी home remedy glowing skin के लिए। पहले जो मैंने चीज़ें बताई हैं उन चीज़ों का आपने ध्यान रखना है, ठीक है। आ, कोई प्रश्न है तो आप बिंदास पूछ सकते हैं। Mona's Den पे जो मैं वीडियोस डाल रही हूँ, कुदरत केयर पे ऑलरेडी बहुत सारे वीडियोस हैं। अगर आपको बेनिफिट्स के वीडियो देखने हैं तो कुदरत बेनिफिट पे बहुत सारे वीडियोस मैंने अपलोड किए हैं, किसी स्पेसिफिक चीज़ के बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो। चलिए आज मैं आपको बताने वाली हूँ Glowing Skin के लिए एक अच्छी सी home remedy. उसके लिए हम इस्तेमाल करने वाले हैं ये आ, मतलब home remedy जो है ना, ये मेरी आ, मतलब मोस्ट फेवरेट home remedy है। क्यों फेवरेट है मैं बता दूं। इसमें हम इस्तेमाल करने वाले हैं मसूर दाल का आटा। मसूर दाल का आटा जो होता है वो फेशियल हेयर्स को निकालने के लिए भी बहुत अच्छा होता है, ठीक है। तो हम ज़्यादा नहीं खींचेंगे वीडियो को। आपके कोई प्रश्न है तो आप बिंदास पूछ सकते हैं मुझसे। मैंने एक कटोरी ले ली है और उसमें मैं डालूंगी एक चम्मच मसूर दाल का आटा। अच्छा, ये वाला जो पैक है ना, ये आप छोटे बच्चों को भी लगा सकते हैं, यानी टीनेजर्स होते हैं जो, गर्ल्स बॉयज़ सबको आप लगा सकते हैं। कोई ऐसी टेंशन लेने की बात नहीं है आपको कि लड़के लगाने हैं कि लड़कियों ने लगाना है इसको। और शहद ना हर टाइप की स्किन के लिए अच्छा होता है। आप ये डाउट अपने दिमाग से निकाल दें कि जिनकी स्किन ऑयली होती है उनको शहद इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। हाँ, कम कर सकते हैं, लेकिन शहद नेचुरल मॉइस्चर देता है हमारी स्किन पे, इससे ग्लो भी आता है। और ऐसा नहीं है कि ऑयली स्किन है तो जो मॉइस्चर है वो ज़्यादा बढ़ जाएगा, लेकिन ये हेल्दी भी रखता है। ये एंटीसेप्टिक और एंटीबैक्टीरियल होता है। आपके चेहरे पे जो भी जर्म्स वगैरह बैक्टीरियाज जो होते हैं उसको भी ठीक करने का काम करता है। अब मैं इसमें मिलाऊंगी थोड़ी सी हल्दी। हल्दी भी आपको पता है, और मेरे यहाँ 2 दिन से ये एक पिंपल हो गया है और प्रॉब्लम तब हुई जब मैंने उस पर नाखून लगा लिया, तो मैं हल्दी इस्तेमाल कर रही हूँ, लेकिन आपके लिए ये पूरी तरह ऑप्शनल है। आप चाहें तो आप इस्तेमाल करें, आप चाहें तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। अच्छा, इसके बाद आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप इसमें एलोवेरा जेल या आप कुकुम्बर जेल कुछ भी मिला लो, ठंडक देता है, बहुत अच्छा होता है और हर सीज़न में हर टाइप के लोग इसको लगा सकते हैं। आइज़ पफीनेस की समस्या है तो आपके लिए कुकुम्बर जेल जो होता है वो बहुत काम की चीज़ है, क्योंकि ये अच्छा असर देता है। तो मैं इस तरह से आधा सा चम्मच इसमें ये डाल लूँगी, क्योंकि मेरे थोड़ा आईज़ में स्वेलिंग रहती है, तो ये क्रो फीट, आई स्वेलिंग सबके लिए अच्छा होता है। आप लोगों ने जो home remedies मैं बनाती हूँ ना, आप प्लीज़ ज़रूर ट्राई किया कीजिए, क्योंकि ट्राई नहीं करेंगे तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि असर कितने अच्छे, कैसे और मतलब कितने दिन में मिलते हैं। तो ये देखिए, ये हमारा पैक तैयार हो गया। अब लगाना कैसे है वो आप देख लो। मैंने एज सच कुछ लगाया नहीं है चेहरे पे, एकदम धोया हुआ ऐसे ही, मतलब मॉर्निंग में जो वॉश करते हैं फेस वही वॉश करके आई थी मैं, और मैं ऑफिस में आके ऐसे ही वीडियो बना रही हूँ। अच्छा, जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो फटाफट से कर लीजिए, लेकिन हाँ कमेंट section में मुझे ज़रूर बताएं कि वीडियोस किस तरह के आपको देखना पसंद है या किस तरह की वीडियो आप देखना चाहते हैं। तो मैं यहाँ से शुरू इसलिए करती हूँ क्योंकि देखो छुपाने की बात है नहीं इसमें। अब डार्क सर्कल नहीं है लेकिन पफीनेस है और वो जाते जाते जाएगी, इतनी आसानी से नहीं जाती हैं यार। अगर अच्छा, अभी ना किसी ने एक क्वेश्चन पूछा था, यार मुझे ना दस दिन में पंद्रह किलो वेट कम करना है, मुझे सीधा सीधा एक चीज़ का जवाब बताओ कि क्या वो दस दिन में बढ़ा था पंद्रह किलो वेट? नहीं ना। तो फिर कैसे उम्मीद करते हैं यार कि दस दिन में पंद्रह किलो आपका कम हो जाएगा? थोड़ा पेशेंस के साथ चीज़ों को किया करो। बाप रे, आज आपको लग रहा है ना कि मैं एकदम गुस्से के ही मूड में आ गई हूँ। अच्छा, अब आप ये भी सुन लो कि जिन लोगों के पास cucumber gel, aloe vera gel नहीं है, मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि आपने मार्केट से लेके आना है, आप घर पे इसका पल्प बना के यानी स्मूदी सी बना के आइस क्यूब बना लो, और वो आइस क्यूब महीना चलते हैं, दोनों ही चीज़ों के आइस क्यूब बना लो। जब भी आपने पैक बनाना है, एक आइस क्यूब उस पैक में डाल दो, पानी नहीं मिक्स करना है, सिर्फ आइस क्यूब ही बनाना है डायरेक्ट। उससे कुकुम्बर जो होता है उसको पूरा ले लो, मिक्सी में पीस लो, ठीक है। एलोवेरा जेल की एक पत्ती ले लो, हरा पार्ट मतलब ऊपर का कवर उतारो, छिलका उसका अंदर का पार्ट लेके उसको पीस लो और क्यूब जमा दो उसके, एक महीना तक आराम से चलेगा और बहुत अच्छे से आपको असर भी होगा। तो ये देखो जी, ये हो गया है मेरा पैक लग गया है। अब पंद्रह बीस मिनट ऐसे रहने दूंगी और उसके बाद मैं गुनगुने पानी से चेहरा धो लूँगी, क्योंकि गुनगुने पानी से हम जब चेहरा धोते हैं तो हमारे रोम छिद्र जो होते हैं वो भी क्लीन होते हैं। क्योंकि अभी हमने जो पैक लगाया है ये रोम छिद्रों के अंदर जाएगा, लेकिन अंदर तो चला गया लेकिन बाहर भी तो निकलना चाहिए ना।
तो ये वाला जो पैक है ये Glowing Skin के लिए बहुत अच्छा है और इसकी अच्छी बात ये है कि ये हर टाइप की स्किन के लिए अच्छा है। ऐसा कुछ नहीं है कि जिनकी स्किन ड्राई है वो इसको लगा सकते हैं, ऑयली स्किन वाले इसको लगा सकते हैं। आपके कोई प्रश्न है तो आप प्लीज़ ज़रूर पूछिए मुझसे, और अगर आप चाहते हैं कि किसी स्पेसिफिक, अ, अ, मतलब टॉपिक पे मैं वीडियो बनाऊं तो आप वो भी बता दीजिए। और फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लो, लाइक करो वीडियोस को जाते जाते किया करो, और बेल आइकन ज़रूर प्रेस किया करो, क्योंकि अच्छा लगता है जब आप, अ, प्यार दिखाते हैं ऐसे। और बेल आइकन तो इसलिए होता है कि हमारे जो वीडियो होते हैं मेरे वो सबसे पहले आपको मिले। तो अभी वॉश करके दिखाने की ज़रूरत है नहीं, आप देख ही लेंगे। कल मैं वीडियो बनाऊंगी, आपको ग्लो दिखता है। वैसे भी नाक जब चमकता है ना, मतलब फेस पैक लगाने के बाद, वो होता है एक्चुअल ग्लो। आपको समझ में आना चाहिए, पूरे चेहरे पे दिखे ना दिखे, अगर नाक चमक रहा है ना तो समझ जाना कि वो है home remedy जो है आप पे धीरे धीरे काम कर रही है। तो ये था हमारा आज का वीडियो। अब मैं आपसे मिलूंगी ऐसे ही अच्छे से वीडियो के साथ। तब तक आपने खुश रहना है, अपना ध्यान रखना है और बहुत सारा, अ, मतलब अपने आप को हेल्दी रखिए, अ, फिट रखिए, अ, मतलब कुछ एक्टिविटी ज़रूर करो, योगा कुछ इस तरह से, एक्सरसाइज, वॉक या छोटा मोटा कुछ कुछ ज़रूर करो। बहुत लेज़ी हो गए हैं हम लोग आजकल, सब लोग, सब लोग, मैं किसी एक बंदे का नाम नहीं ले रही हूँ या मैं सिर्फ अपने आप को नहीं बोल रही हूँ, आपको भी बोल रही हूँ। तो सब अपना अपना ध्यान रखो और खुश रहो। बाय।